दोस्तों इंडिया में क्या दुनिया में कोई शायद ही ऐसा किचन होगा जिसमें फ्राइंग पैन ना हो क्योंकि इंडियन खाना हो या अमेरिकन या फिर चाइनीज कुईजीन फ्राइ किया हुआ खाने की बेगेर किसी भी कुईजीन में जान ही नहीं आती चट पटा सा स्नैक्स बनाना हो, या फिर जल्दी का ब्रेकफास्ट फ्राई पैन बहुत कामाता है हर किसी को अपना फ्राई अलग से और अलग कुकवेर में भी बनाने की आदत होती है किसी को लोहे की फ्राई पैन पसंद आती है और किसी को नॉन स्टिक आज के एपिसोड में मैं आपसे शेयर कर रही हूँ इंडिया में अवेलेवल बेस्ट ब्रैंड्स के कुछ चुनिंदा भेतरीन फ्राइपैंज का इन्फॉर्मेशन जो एलमिनियम, लोहा, नॉन स्टिक हर वराइटी में है और हां इंडक्शन फ्रेंडली भी है आप देख रहे हैं What's the Best Product Review चैनल ऐसे ही Interesting Product Review वीडियो के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल बटन को भी दबाए ताकि आपको मिलती रहे हमारी हर वीडियो की लेटिस्ट अपडेट दोस्तो हमारी किचन्स में जो सबसे पुराना यूज होने वाले बटन है उन में से दो कॉमन है एक है Aluminium और एक है लोहा यानी Iron पहले बात कर लेते हैं Aluminium की Aluminium fry pan सबसे ज़्यादा popular है क्योंकि Aluminium सस्ता है, maintain करना आसान है और बहुत दिन तक तिकता है और इसमें heat equally फैलता है इसलिए खाने की जलने का डर कम होता है जो frying pan के लिए बहुत ही जरूरी है Aluminium frying pan में एक best quality fry pan है ये तालू का brand का fry pan ये 7.8 इंच का तालू का fry pan आता है 700 के करीब कॉस्ट में, high polish और अच्छे finishing के साथ ये dishwasher safe है और बहुत मस्बूद भी इसकी diameter 20 cm के आसपास है और ये handle के साथ आता है 550 gram की weight की इसकी अच्छी बात ये है कि ये है तो Aluminium की और Aluminium आप induction पे नहीं यूज़ कर सकते पर ये induction base के साथ आता है इसलिए इस Aluminium frying pan को आप आराम से induction पे भी यूज़ कर सकते है और gas पे भी ये lid के साथ भी मिल जाता है दोस्तो Aluminium में खाना बनाना आसान तो है पर इसको बहुत लोग healthy नहीं मानते क्योंकि थोड़ा ही सही Aluminium लीच करता है और कई दफ़ा इस पे काले निशान भी पढ़ जाते है ऐसे लोगों के लिए जिनको Aluminium की cookware ना पसंद है उनके लिए best option में से एक है stainless steel एक बेतरी stainless steel का frying pan है Prestige Platina Induction Based Stainless Steel Frying Pan दोस्तो इसका 24 cm की pan आपको मिल जाएगा करीब 1000 के आसपास की cost में यह stainless steel का है और 2.1 लीटर capacity में आता है 5 साल की warranty भी है इसमें यह gas पे और induction पे दोनों पे चलता है दोनों के साथ compatible है यह आता है 7 mm thick unique impact forged extra thick bottom के साथ जो high temperature में भी खाने को जलने नहीं देता heat को evenly distribute करता है इसमें मजबूत stainless steel के handles दी गया है यह मुझे best लगता है क्योंकि यह steel की है तो healthy है steel की है इसलिए आप high से high heat पे fry कर सकते है थिक base है तो जलेगा कम steel maintain करने में लोहे की fry pan से तो आसान है अगर आप इन में से कोई भी frying pan खरीदना चाते हैं तो नीचे description box में आपको उसका link मिल जाएगा लिंक पे जाके इसको खरीच सकते हैं दोस्तो बहुत लोग खाने को fry तो करना चाते हैं पर health का भी खयाल रखना चाते हैं इसलिए non-stick यूज़ करना चाते हैं क्योंकि उससे frying के दौरान तेल कम डालना पड़ता है फैट और कॉलिस्टरॉल से बचने के लिए अगर आप कम तेल में shallow fry या सौते करके काम चलाना चाते हैं तो आप यह Hawkins Futura का non-stick fry pan यूज़ कर सकते हैं Hawkins का Q22 Futura non-stick frying pan glass lid के साथ आता है यह 18-22-26 cm के अलग-अलग size में आपको मिल जाएगा लिट के साथ भी मिलता है लिट के बगैर भी दोस्तो इन मेंसे कुछ models में induction base है और कुछ models में नहीं है इसलिए उसमें भी आपको choice मिल जाता है यह made in Germany है और इसकी non-stick coating market में best में से है इसका non-stick की coating के नीचे hard anodized surface दिया गया है तो cook wear काफी मजबूत है और ordinary non-stick से ज्यादा चलता है दो साल की आपको इसके साथ warranty मिल जाता है पर दोस्तो जितनी मर्जी non-stick हो तेल थोड़ा तो डालना पड़ता है पूरा का पूरा non-stick तो आपको सिर्फ granite या stone finish के cook wear में ही देखने को मिलेगा granite के frying pan में आप तेल को हलका brush करके या बिलकुल तेल के बगैर भी सौते करे तो खाना नहीं चिपकेगा granite finish के frying pans में best है prestige omega deluxe granite का frying pan जो आता है 20 cm या उसके ज्यादा sizes में यह induction base के साथ आता है तो आप इसको induction cooktop या फिर gas हर तरह के cooktop पे यूज़ कर सकते हैं इसकी handle काफी मजबूत होती है और इसकी 5 layer coating खाने को बिलकुल चिपकने नहीं देता आप इसमें completely तेल के बगेर भी fry कर सकते हैं मेरे चैनल पे prestige omega deluxe granite पे बगेर तेल के अंडा बनाने का विडियो मौजूद है आप देख सकते हैं इसके superior non-stick surface PFOA free है जो इसको दूसरे सस्ते non-stick से healthy बनाता है ये तो रहा कम तेल की frying की options पर fry खाने का मज़ा तो तेल के साथ ही आता है तो चले चलते हैं हमारी last option iron का यानी लोहे की fry पैन की तरफ दोस्तो लोहे की frying पैन्स पुराने जबाने से किचन में यूस होते आये हैं ये घोलते हुए तेल को भी सम्हाल लेते हैं और अगर ठीक से maintain करेंगे तो एक दो नहीं कई पीडियों तक चलेगा ये बहुत ज़्यादा हीट लंबे समय तक बरदाश कर सकता है तो इस पे आप स्टो कुकिंग कर सकते हैं ये बड़े से बड़ा साइज में भी मिलता है तो ज़्यादा कैपसिटी में भी आप पका सकते हैं आईरन फ्राइंग पैन्स में ये Amazon Basics का pre-seasoned cast iron skillet pan काफी बहतरीन है ये large, extra large और double XL जैसी बड़ी sizes में available है इसमें आप एक साथ 6 अंडों तक की fry बना सकते हैं ये लोहे की है तो gas हो या oven हर चीज पे चल जाता है ये काफी भारी है तो अगर आपको भारी चीजों को उठाने में problem होती है तो ये मतले ये pre-seasoned आता है पर फिर भी आपको इसको तेल से season करना पड़ेगा अगर आपको लोहे की cookware और cast iron से दिक्कत नहीं है ये सारी चीजे इस्तिमाल करने के लिए आप time दे सकते हैं तो ये जबरदस्ट option है इसको proper season करने पे ये लगभग non-stick हो जाता है इसमें आप sauté, sear, fry, deep fry, bake, broil, roast बहुत कुछ कर सकते हैं कीमत इ hand wash करना पड़ेगा और हाथ से ही maintain करना पड़ेगा इसकी सबसे अच्छी बात है कि ये बहुत ज्यादा और लंबा time तक heat बरदाश कर सकता है और लंबा चलता है ये oven के अंदर 260 degree centigrade तक की heat बरदाश कर सकता है एक साल की आपको limited warranty भी मिल जाती है अगर आप cooking में माहिर है तो ये आपके लिए best fry pan option है तो दोस्तों ये था मेरे नजर में इंडिया में available कुछ best frying pans जो अलग-अलग metals और capacities के साथ आता है चाहे आपको अपना fry oily अच्छा लगता हो या healthy आप induction यूज करते हो या gas उमीद है कि आपको इन में से कोई ना कोई option जरूर पसंदाया होगा अगर आप इन में से कोई भी frying pan खरीदना चाते है तो नीचे description box में आपको उसका link मिल जाएगा link पे जाके इसको खरीद सकते है अगर वीडियो अच्छी लगी है तो like जरूर करना वीडियो में बताई के जानकाडी दूस्तों को भी जरूरत हो सकती है इसलिए वीडियो को अपने हर नई वीडियो की देटेस्ट अपडेट हमेशा अपने हमेशा